हेलो एवरीवन और वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल गाइस हमारे चैनल पे हर एक्जाम से रिलेटेड मैट्स के कोश्चन आपको बड़ी ही इजी वे में ट्रिक से सॉल्व करना सिखाया जाता है तो गाइस आज का हमारा कोश्चन है कि वह छोटी से छोटी संख्या कौन सी है जो पूर वर्ग हो तथा दस, बारा, पंदरा, अठारा से भी विभाजित हो तो गाइस ऐसे कोश्चनों को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे दस, बारा, पंदरा, और अठारा का लौसा हम निकालेंगे तो इसका हम लौसा निकालते हैं दो से डिवाइड करेंगे, फाइब बार में जाएगा ये सिक्स बार में, ये नहीं कटेगा ऐसे, नीचे उतार लेंगे और ये नाइन बार में फिर हम 2 से इसे डिवाइड करेंगे 5 ये 3 हो जाएगा ये 15 ही रहेगा और ये 9 ही रहेगा फिर हम इसे divide करेंगे 3 से ये 5 ही रहेगा ये 1 हो जाएगा ये 5 हो जाएगा ये 3 हो जाएगा फिर 3 से divide करेंगे ये 5 ही रहेगा ये 1 हो जाएगा ये 5 रहेगा ये 1 और last में जब हम 5 से divide करेंगे तो 1 ये भी 1 ये भी 1 और ये भी 1 आ जाएगा अब हम देख रहें यहां पे कि 2 into 2 into 3 into 3 into 5 अब यह कह क्या रहा है कि पूर्ण वर्ग हो तो यहां पे पूर्ण वर्ग होने के लिए हम दो-दो का जुड़ा लगाएंगे तो guys यहां पे देख रहे हैं कि एक पाँच की यहां पे कमी है अगर एक पांच हम यहाँ पे लिख देते हैं तो इसका भी क्या होगा जोड़ा लग जाएगा तो guys यहाँ पे एक पांच हम लिख देंगे अब इसको क्या करते हैं multiply कर लेते हैं तो multiply करेंगे तो 22 जा 4 हो जाएगा आप 4 3 जा 12 और 12 3 जा 36 हो जाएगा और 36 5 जा 180 हो जाएगा और 185 जा 900 हो जाएगा तो guys यही हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा तो guys वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं और guys अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें तो guys मिलते हैं एक और वीडियो के साथ so guys thank you so much for watching this video